एक बार फिर वार्दात कत लगी अप राधियों में अब खाकी का खौफ कितना रह गया है इसका जीता जाकता नमुना देखने को मिला मंगलवार शाम गंगा पुर्शिकी में भाजपानेता और पूरुपाली का दक्ष को कोली मार कर मौत की नीन सुला दिया गया उनके घर के बाहर ही दो अग्या थमलावरों ने भाजपानेता को निशाना बनाया और दाग दी कोलिया और इस हत्या की इस वार्दात के बाद बदल गया पूरा मलचर और लोगों में फैल गया गहरा रोश रिपोर्ट सवाई मादरीश यह तस्वीर है गंगापुर सिटी की जहां मंगलवार शाम कतल की एक वार्दात के बाद संसनी फैल गए यहां के पूर्व पालिका द्याप्ष प्रकाश चंद्रा ग्रवाल को अग्याद पदमाशों ने उनके घर के बाहर ही गोलिया मार दी और वार्दात को अंजाम देकर बदमाश रफू चक्कर हो गए दरसल पूर्व पालिका द्याप्ष और भाजपानेता डॉक्टर प्रकाश चंद्रा ग्रवाल मंगलवार शाम करीब साड़े साथ बजे अपने ड्राइवर के साथ करोली से आये थे उनकी गाड़ी जैपुरोडी स्थेत उनके निजी आवास के बाहर खड़ी थी रात करीब नो बजे डॉक्टर प्रकाश अग्रवाल अपनी गाड़ी को पार करने के लिए अपने घर से बाहर निकले और गाड़ी का दर्वाजा खोल कर गाड़ी पार कर रहे थे तब ही अचानक दो बाइक सवार बजमाशों ने डॉक्टर प्रकाश अग्रवाल पर दो फायर कर दिये गोली उनकी कनपटी और पीट पर लगी जिससे उनकी मौके पर ही मौत हो गए घटना के बाद अग्या थमलावर मौके से फरार हो गए वारदात की खबर मिलने के बाद इलाके में दहशत का माहुल पैदा हो गया गणापुर शेटी के पूर्व पालिका द्यक्स डॉक्टर प्रकाश अग्रवाल और दो अग्यात हमलावर में बोली से फायर करके उनकी अत्या कर दिया हत्या किन कारणों से की गई है अभी तक मामला ब्लाइंड है हम उनके जो बिजनस पार्टनर है या इनकी कोई बिजनस रेविलरी है या इनकी किसी से एनिमिटी है या ये भी ध्यान में आया कि दू दिन पहले इनको किसी में कोई दमकी दीदी गर में आके उन सभी एंगल और हमारा जो तक्नी की सिस्टम और हमारा जो ट्रैडिशनल सिस्टम है पुलीस का उससे हर एंगल पे तक्तीश करके इसके लिए अलग लग टीमें गटित की गई है भाजपनेता की हत्या की वारदात के बार लोगों में गहरा गुसा चा गया काफी संख्या में लोग अस्पताल में जमा हो गए और पुलीस के खिलाब जम कर हला बोला हाना की हत्या के इस मामले में पुलीस अधिकारियों की सफाई है कि उन्होंने लोगों के साथ समझाईश की है और जल्द ही आरोपियों को गिरफतार कर लिया जाएगा लेकिन अभी तक उनकार्णों का खुलासर नहीं हो पाया है कि आखर प्रकाश अधुरवाल को गोलियां क्यों मारे कई खुले आम हत्या की वारदात ने अब इलाके की पुलीस को भी हाश्ये पर खड़ा कर दिया है पुलीस के सामने अब चुनोती खड़ी हो गई है उन कातिलों को गिरफतार करने की जिनों ने गुना का ये खेल खेला बहरहाल अब देखना यही होगा कि कतल की इस वारदात के बाद गुस्साई लोगों को पुलीस अब किस तरह शांत करती है और कब तक वह कातिलों तक पहुंच बाती है फर्स्ट इंडिया के लिए सवाई माधवपूर से सुदर्शन कुपता की रिपॉर्ट